हेलो दोस्तों, अगर आप भी एक Xiaomi का टीवी यूज़ कर रहे हैं, मतलब मी का अगर आपके पास में टीवी है या फिर किसी अदर ब्रांड का एक एंड्रॉयड टीवी है और इनकेस आपके Remote की बैटरी ख़त्म हो जाती है या फिर आपका Remote काम करना बंद कर देता है सडनली, तो आप अपने टीवी को एक्सेस नहीं कर पाओगे, क्योंकि ये जो एंड्रॉयड टीवी हैं ये पुराने, अगर आपके पास में कोई Remote पड़ा होगा तो उनसे ये नहीं चलती हैं। खास करके ये जितने भी अभी नई टीवी आ रही हैं सब ब्लूटूथ कनेक्टिविटी को ही ज़्यादातर Support करती हैं। तो कैसे आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन को एज अ Remote यूज़ कर सकते हो, इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने बताया था अगर आपके पास में एम आई कंपनी का कोई भी फ़ोन है तो उसमें बाय डिफ़ॉल्ट I R blaster आता है और उसमें एक इनबिल्ट ऐप आती है, तो उससे तो काम हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास में किसी अदर कंपनी का एक फ़ोन है, चाहे वो iPhone हो, चाहे सैमसंग हो, एल जी हो या फिर किसी दूसरे ब्रांड का फ़ोन हो, तो उसमें I R blaster तो इनबिल्ट आता नहीं है। तो उसमें एक ऐप आप इंस्टॉल करके अपने एंड्रॉयड टीवी को कंट्रोल कर सकते हो, उससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और सारा काम आप कर पाओगे अपने टीवी के साथ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करिए कुछ ऐसे ही मी टीवी से रिलेटेड या फिर एंड्रॉयड टीवी से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए। दोस्तों अभी मैं यहाँ पर अपने टीवी का ही Remote यूज़ कर रहा हूँ। अब मैं इसको साइड में रखने वाला हूँ और अब आपको फ़ोन में दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप इसका यूज़ कर सकते हो। आपको अपने फ़ोन का प्ले स्टोर ओपन करना है, यहाँ पर एक ऐप को डाउनलोड करना है, Android TV Remote कंट्रोल। ये ऐप काफ़ी लाइट वेटेड है और ये गूगल की ही ऐप है, तो इससे एक चीज़ प्रूफ होता है कि हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी सभी एंड्रॉयड टीवी के साथ में। काफ़ी छोटी सी ऐप है, इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए। अब इस ऐप को यूज़ करने का दो प्रोसेस है। पहला कि आपका फ़ोन आपका टीवी अगर सेम वाईफाई नेटवर्क से कनेक्ट है तो एक मेथड वो है, ये काफ़ी जल्दी पेयर हो जाएगा, और अदरवाइज आप ब्लूटूथ के थ्रू भी इसको कनेक्ट कर सकते हो। चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पर कुछ आपसे परमिशंस वगैरह मांगेगा, आप इसको एक्सेप्ट कर कर दीजिए, इसको परमिशंस अलाउ वगैरह कर दीजिए। इसके बाद में अब जैसे मैं एंड्रॉयड के ऊपर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर ऑटोमेटिकली एक कोड जनरेट हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर एक कोड जनरेट हो गया है। इसी कोड को मुझे यहाँ पर एंटर करना होगा। अगर आपका टीवी वाईफाई नेटवर्क से और आपका फ़ोन सेम कनेक्ट है तो ही ये मैसेज आपको दिखेगा। मैंने यहाँ पर कोड एंटर कर दिया है, इसको मैं पेयर करता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पर टीवी कनेक्ट हो चुका है। काफ़ी आसान है। अब आप इससे स्क्रॉल वगैरह कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रॉलिंग वगैरह हो रहा है, सब कुछ ये काम कर रहा है। आपको टीवी के Remote की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर एक टच पैड का भी ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर कीबोर्ड का भी एक ऑप्शन मिल जाता है। तो आप काफ़ी आसानी से सर्च वगैरह भी कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है मी टीवी का जो Remote है उससे सर्च करना इतना आसान नहीं है, काफ़ी टाइम लगता है सर्च करने में। अगर आप ऑप्शंस में जाते हो यहाँ पर टच पैड आ जाता है। टच पैड के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो जैसे माउस आप यूज़ करते हो वैसे ही कुछ ये काम करेगा। आप देख सकते हो, आपको इस हिसाब से स्क्रॉल करना है, तो ऐसे भी आप काम कर सकते हो। अब मैं आपको दूसरा प्रोसेस दिखाता हूँ ब्लूटूथ के थ्रू कैसे आप इसको कनेक्ट करोगे। तो मैं पहले अपने Phone का वाईफाई बंद कर देता हूँ। मेरे Phone का ब्लूटूथ ऑन है और आप देख सकते हो यहाँ पर ऑटोमेटिकली सर्चिंग फॉर ब्लूटूथ आ गया है, क्योंकि आपके टीवी का ब्लूटूथ ऑलरेडी हमेशा ऑन ही रहता है। आपका जो Remote है वो ब्लूटूथ से ही चलता है। यहाँ पर मी टीवी आ, Android TV आ गया है। मैं इसके ऊपर एक बार क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पर पेयर होना ये स्टार्ट हो गया है। कनेक्टिंग का मुझे यहाँ पर मैसेज दिख रहा है और अब आप देख सकते हो कि मैंने इसको ब्लूटूथ के थ्रू कनेक्ट कर दिया है और अब भी ये काम कर रहा है। तो यहाँ पर आप वाईफाई का भी यूज़ कर सकते हो, ब्लूटूथ का भी यूज़ कर सकते हो। काफ़ी अच्छी ये ऐप है और आप इसका यूज़ करके अपने टीवी को इजीली कंट्रोल कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आप समझ गए होंगे कि किस तरह से आप अपने एंड्रॉयड Phone का यूज़ एज अ Remote भी यूज़ कर, कर सकते हैं अपने मी टीवी को या फिर Android TV को कंट्रोल करने के लिए। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करिए कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपने अगले वीडियो में।
Music keeps me dancing.